चेह शाहता है जह हम बात करेंगे खंडश्चा दिखारी के तैरी कैसे करें खंडश्चा दिखारी में आवेदन वही कर सकते हैं जो बेयड है यह वीडियो आप तभी देखे का जगर आप बेयड कर चुके हैं क्योंकि इस फार्म को आवेदन करने हैं सबसे जो प्रमुक अहर अधिकारी बन जाएंगे और आपके नाम के साथ अधिकारी सब्द जोड़े जाएंगा आये जानतेश की तैरी कैसे करने हैं और क्या-क्या पढ़ना है जब भी UPPSC हमारे मनिमा जादत लगता यार कहीं कोई पहाड सा तो नहीं है लेकिन ऐसा नहीं है अगर आपने तैरी को पुरी मनियों के साथ तो यकीन मानि जाए खंसे ख्षादीकारी बरेने का फकर सपना वो जरूर से पूरा होगा यह दो चवड़ों में परिक्षा होनी है मतलब पेले प्रिलिम्स होना है फिर मन्फ मैंने प्री परिक्ष्षा होनी है विसमें कहते हैं दूसरा चलण होगा मुख्य परिछ्छा में इसमें MCQ A descriptive दो तरह के प्रिष्ण में आपके परिच्छा में पूछे जाएंगे पहला अगर प्लिम्श की बात करें अगर हम प्री की बात करें प्रारें भी परिच्छा की बात करें तो वहां पर 120 प्रिष्ण होंगे द अगर हम देखें तो 4-5 साल मनि 4-5 साल गैप में एक बार खंड से इक्षादिकारी की पद आते हैं और इस प्राया आते हैं इस सपने को साकार करने के लिए बीएट के साथ आपको प्रजदिल 4-5 घंट अगर आप दे रहे हैं तो खंड से इक्षादिकारी पर इच्छा को आस तब लोग पढ़ना सुरू करते हैं माने जब इसकी बिग्यप्ति आ जाती है तब पढ़ना सुरू करते हैं तो यकिन माने की चार-5 महिने में तयारी की नहीं जा सकती लेकिर रिवीजन के जा सकती है अगर अभी अधियाचन चलना है और भरती आने की पूरी उमीद है आपको प्रारम्भी के साथ मुख्य परिच्छा की वें तयारी करने होगी मानि अगर हम बात करें तो प्रारम्भी परिच्छ और मुख्य परिच्छा दोनों की कुछ ऐसे टॉपिक हैं जो कौमन है मानि जो प्रारम्भी परिच्छा में पूछा जाते हैं मुख्य परिच् लेकिन अगर अभ्यास जो है लिखिने का जो अभ्यास है जो डिस्केप्टिव है जो लिखित परिक्षा है उसकी अभ्यास एक गंटे डेली अभी से करते चलिए बाकि इसकी जो थेयरी का सेसन है उसको पढ़ते चलिए और थेयरी की सेसन के साथ साथ इसकी जितनी जादा जा पढ़ते हैं ताप असानी से त्यारी कर सकते हैं जो चैनी से चछक होंगे और वह बीड़ भी चाहते होंगे कि हमें भी खंच्छा दिकारी बनना है हमारी एज सीमा क्या है और क्या हम आवेदन कर पाएंगे इस पूरी जैनकारी को वीडियो के आगे तक बने रहेगा हम इसकी छोटी छोटी सभी जैनकारी ओंपकश आठेचछ अपने मिस्त्रों को सेर करेंगा आज हम पर बिंद्रों पर करेंगी क्या पढ़ना है का है क्या क्या नहीं पढ़ना है कूटी वाले सवाल खूक जोलं भर-बर की पुछा जा रहा है और प्रस्चन की जो कठना यास तर वह दिन प्रद न बढ़ाय जा रही है प्रस्ण कुछ तो लगते हैं असान है पूछा प्रस्ट लेकिन यूश की कठना ही असतर यू बढ़ा हूँ तो ने इंडhe कर दोनों में कुछ चीजे आपके लिए क्या त्यारी करना है सबसे पहले तो वह त्यारी करना है जो आपने अभी तक पढ़ रखा है उसे रिवीजन करिए जो नहीं पढ़ा है उससे भी पढ़ने पर फोकस करिए आपके पास अच्छी के लिखित परिश्या की बात करेंगे जो जी आपके परिश्या की तरब चलेंगे आप लोग इस वीडियो में आगे भी बने रहेगा अब हम करके कद अंदर कदा हम आगे चलेंगे अब हम बात करते सबसे पहले जो आपके शामने है साथ दिख रहा होगा कि खंड सक्षा दिखारी प्रारमी परिच्छा है तू योजना और पार्टकरम माने खंड सक्षा दिखारी बनने के लिए जहां पर जिसकी में बात कर खंड सक्षा अधिकारी बी यो के लिए पद पर चैन हित्तो प्रारमी परिच्छा में शामान अध्यान वस्तुनिस्ट मतलब में ध्यान दिखार यह एक प्रस्ण के चार विकल्प होंगे का एक प्रस्ण पत्र होगा जिसमें प्रस्णों की जो शंख्या है वह 120 होगी माने 120 सवाल होंगे और 300 प्रस्ण होंगे तो हम यह माने जलते एक प्रस्ण को 120 सवाल अगर आप 80-85 तक पहुंच रहे हैं तो यकीन मानिए अगली परिच्छा में आप प्रिवेश कर जाएंगे अवदी की बात करें तो दो घंटे की होगी अवदी क्या होगी दो माने 120 सवाल को 120 मिनिट में सॉल्व करना है और प्रतीक प्रस्ण के लिए आपको धाई अंक मिलने वाले हैं दो सही एक बटा दो अंक मिलने वाले हैं तो आई एम इसके सेलबस की बात करते पोड़ा आंक यहां पर 300 है प्रस्ण 120 है समय 120 मिनिट अठाथ दो घंटे का समय आग्यों में आप अगर आपके पास है तो आप उसे पड़ सकते हैं अगर आपको मुका मिले तो सबसे पहले जो फोरा त्यार कर लीजाएगा जीएस के अग्यों में सबसे पहले to कमेश्टरी हो गई वालाजी हो गयी मतलब बहुत बिग्यान हो गया और उसके बार जिविज्यान इसके साथ साथ इसने साइन्स एंट टक्नलोजी है और करेंट का भी विज्ञान पदोगी जो उससे भी जुड़ा हुआ टॉपिक है कोंप्योटर भी एक मतलब सामान विज्ञान में आपको पाँच पढनी हैं हम छीजपी के शीज़ं साथ कळ नीश कोDE चंद्री Exclusive शे एक सब्सक्राइब ऑब आपने सबसे हम बात करें तो जीएस में चाहिए आप आरो एरो की तेहरी कर रहा है या आप खंड सिक्षादिगारी कर रहा है पेट की तेहरी कर रहा है अब करें तो प्राचीनी तिहास मतलब एक तरफ इतिहास और एक तरफ भारती राष्टी अंदॉलन दोनों को रख दिया जाए तो दोनों को पढ़ ले आपस में बराबर होते हैं मैंने आज के जो परिक्षा को ट्रेंड है तो कह रहा है कि भाईया भारती राष्टी अंदॉलन पर सबस्यादा फोकस करो तो इसके लिए भी आप भारत की तिहास के लिए महस्कुमार बढ़वाल किताब पर सकते हैं बेसिक जानकर एक लिए को लूशन द अगर आप जुडेंगे तो आप भी हमारे साहत यरी कर पाएंगे अब भातिराश्टी अदॉलन इतिहास में भी प्राची नितिहास है अस्था और किस तरज सवाल पुछे आते हैं उनको एक एक करके पढ़ना है प्रवक पुछे आती हैं तो इनको भी हम क्रमवा रूप से समझेंगे और क्रमवा रूप से पढ़ेंगे यूगि देखिए क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना अगर यह आपको समझी में आ गया तो अधिकारी बनने साब कोई रोग नहीं पाएगा अगला है भार्ती राजितंद जैसे भार्ती राजितंद रापकी में समझ जान पवल्टी की बात कर रहे है राजी बोस्ता की बात कर रहा है भरती श्वमिधान की बात कर रहा है और श्वमिधान एकदम कौमन है श्वमिधान के लिए आप डिडी बसु कोई पढ़ रहा होगा कोई सुभास का स्टेप को पढ़ रहा होगा तो कोई लूशेन को पूरा कबर कर लिया होगा कोई मैं इसक पूरा पढ़ लेना है जिसमें दोनों आजागे क्लियर पॉल्टी की राजी बोस्ता की घटना चकर आपको पूरा तयार करना है अगर इतना तयार के लिए तो आपको प्रिवेसर में मिल जाएंगे जो आपने तयार किया वही आपको सीदे सिदे मिल जाएंगे फिर इन दोनों की जो पूरी इंसियाटी है कच्छा 6 से लेकर बारह तक ही लड़नी विद्धुर्गेश के एफ पर मिल जाएगी हिंदी मीडियम में दोनों मीडियम में उफलब्द है मुझे भी मौका मिलता मैं भी पढ़ लेता हूं शंस्किती तो संस्किती जो है वह आपको पढ़नी है जो संसकिती है कुल्चर है वह आपको कॉन होगा इतीहाद प्राचीं इतिहाद का सेशन है अपको मिल जाएगा उसी नोट्स में आपको एक साथ मिलेंगे लेकिन है अलग के मिल जाता है एग्रिकल्चर है भारति किसी चैना पीशेस की तहारी कर रहे हो और एक ह प्रमुक्रोग होता है तो उसके लिए भारतिया दिवस्ता जोड़कर पढ़ सकते हैं और भारतिया जीव भ्यापार है और अगर हम भारत की भोगोल की बात करें तो भारतिया भोगोल में पढ़ने को मिलता है तो वहां भी हम इसे पढ़ सकते हैं और इन सभी के लिए घटना चकर के लिए बैस्ट के आप पढ़ेगी और मेरा सजेशन होगा कि घटना चकर का आप रिवीजन यतना वड़िया करेंगे उतना सेलेक्शन के संभान आपकी बढ़ जाएगी अब बात कर ही पेश कियोगे लेकिन इंपॉर्टेंट है जहां से परिच्छन में शवाल आते हैं उसके बाद नगरी करण और यह देखिए भारती परिपेश में मैंने जो यह है नगरी करण है यह भारत के संदर विश्व के आपको नहीं पढ़ना है अगर आप चाहें तो जैसे सब्सक्राइब करेंगा यूटूब पे देख रहे हैं तो लाइप करेंगा चैनल को सब्सक्राइब करेंगा वीडियो को खूब शेयर करेंगा सभी लोगों तक पहुचा दीजिएगा अगला आता है पासित की तद्रमन यहां पर यह परियावराण आपको पूरा पढ़ना पर शॉट में अगर आप कम समय में रिविजन करना चाहते है यह लाइन भी दूर्गेस को पूरा पढ़ लिजे या किताबें पढ़ लिजे उसके बाद अप घटना चेकर के MCQ पर फोकस करें तो कि थेयरी भी आपको थ्यार करनी है और थेयरी में लिखना भी है बिसके अगे करना है वर्ल्ड जेओग्राफी अगर बिश्व भुगोल की बात करें तो बिश्व भुगोल में आपको क्या-का चाहिए पढ़नी है पले तो साथ महादीप पढ़ लेना है उसके बाद नदी है परवत है पठार है ठीक है उसके अलमा जाला मुखी भुकांप इन बिश्षय को कैसे पढ़ा जाता है उसके लिए परिच्छा की दोनों की त्यारी हो जाएगी परिच्छा में नए ट्रेंड से सवाल पूछे आ रहे हैं इसके लिए आप इसके गटना चक्रपे भी फोकस कर सकते हैं एक ही किताब गटना चक्रपी जिसमें वर्ल्ड जोग्राफी और इंडे जोग्राफी दो रहती है इस भारत का भोगोल अभ को पूरा पढ़ना है और प्र्राक्तिक संसादन परदेगे इस तरह से हम वर्ल्ड जोग्राफी को तीन पढ़ेंगे तो तोड़ तोड़कर पढ़ेंगे ताकि एक साथ आपका तीनों कॉंसेट के लिए हैं फिर भारत की नदिया भारत की परवत भारत की पढ़ार भारत की मैदान तो इन सभी तर्थों को भी आपको देवाइडे क्रमवारोब से पढ़ते चलना होगा तो यह पर इसके बाद परिच्छा नजदी काने पर इस पर ज्यादा समय दीजिएगा तो कि यह जितना पढ़ेंगे परिच्छा ने बहुत लेगा तो पर प्यास करेंगे जो बदलेगा नहीं जिसमें कोई परिच्छा नजदीक आने परिच्छा के लिए रहोने पर ही यहां आवेदन सुरू हो जाए तब करेंट पर फोकस करें जिस भी परिच्छा की तैरी करें तो कि कॉमन जिएस अगर आपने तयार के लिए तो PCS के लिए सभी के लिए काम आ जाएगा आगे शामान ने बहुतिक मैंने रिजिनिंग की बात कर रहा है रिजिनिंग भी आपको त्यार करनी है कि वहां पर PCS के लिए सीट में सीट में पढ़ना होता है सिविल सर्विज अप्रिट्यू टेस्ट में लेकिन यहां पर उसी 120 नंबर के से एी था इसा हो गया तो यहां तो तो यहां से सब्सक्राइब रातिर पहलें बढ़ना है उस्पर प्रीए प्रैक्टिस पर प्रीविष्ट प्रफाइब यूपट के स decor पर यहेंग उप आल सीपेशल उ अगर यूपी में परिच्छा देने जार आरो यारो पुलिस पेट पेट से भी परिच्छा हैं अच्छी पद आते हैं तो सबकी लिए पर यूपी स्पेशल जाना ज़रू यहां तक कि यूपी स्पेशल के संस्किति कल्चर आवाश भौतिक विभाजन जग्रॉफी अच्छे यूँ समझते हैं यूपी किस्टी जग्रॉफी पहल्टी कल्चर तो यह सब आपको पॉइंट हैं इसमें साइंस के साथ साथ गणित के भी सवाल आते हैं मतलब ऐसा नहीं कि गणित मे सामन्लिय गणित के सवाल आते हैं जिसे परशेंटेज हो गया लावाणी बेट्टा हो गया सधान ब्याज हो गया चिक विया शाऑ्कती से शुबाद से इस हैं तरह सवाल में पूचे आते हैं रेखंगडित होता है 15 गणित से मिलाकर 20-25 शवाल पूछे जाते हैं ज्यादा ज्यादा कई बढ़ तो 15 सवाल ही पूछे गए हैं मिला कर दो उसे तो यह माने चलिए 15-20 सवाल जो है वह आपके रिजिनिंग और मैट्स हैं सवाल लगभग 90-100 सवाल आपके GS से ही पूछे जाएंगे ज्यादा करना और 15-20 सवाल के किवली करेंट से होंगे और 15-20 सवाल यूपी स्वेसल से भी होंगे बाकी आपको GS पर फोकस करना क्योंकि एक क्रम उपन इचे भी होते हैं कभी वी किसी के तरह भी कल्टी मार जाता है इसलिए ध्यान से पढ़ना है हर तक्ते को पढ़ना है और ज्यादा ज्यादा अभी से अगर पढ़ना सुरू करेंगे तो आपके लिए तैयरी करना पढ़ना बहाद आसान हो जाए यह था पूरा जो प्रीकर्शन बस वह मैंने आपको बता भी वीडियो को शेयर करिएगा और अगर कोई सवाल आए वीडियो कोमेंट सेक्शन में जाएक और कोमेंट करके आप पूछ सकते हैं और जबाब दे सकते हैं अब हम इसके बाद मुख्य परिच्छा की तरफ बढ़ेंगे अब इसकी मुख्य परिच्छा की तरफ हम आगए अब यहां भी मुख्य परिच्छा के बारे मैंने कि मुख्य परिच्छा में क्या क्या है कैसे कैसे आपको परिच्छा देनी है किस किस चीजों पर फोकस तरब हमने पहले का कि अपनी तयारी को एक बार प्रीकर शिलबस औ इन दोनों को सिर्फ रखने के बाद तब अपनी तहरी करेंगे तो सफल होने के समावन आपकी ज्यादा बढ़ जाएगी इसमें करें तो मुख्य पर इच्छा लिखित पर इच्छा ये दो अनिवार पश्ण पत्र होंगे इसमें दो पेपर होने हैं मनें घंड का मनें भाग सब्सक्राइब लेकिन मैंने नहीं बता बीवीद अपने आप जोड़े आता है जीएजी के हो गया उसके बस सामान हिंदी जनरल हिंदी ये पीशेस में भी है आरो आरो में भी आपको मिलेगा और यहां पर भी आपको हिंदी मिलेगा निवंदी की बाद करें मतलब मुख्य परिच्छा को हम तीन भागों में बाख सकते हैं एक जीएज में जीएजी के हो गया दूसरा हिंदी में तीसरा निवंद में तो तीन तुकड़ों में बाद कर पढ़ेंगे अब इन में क्या देखेंगे यह तीन तीन घंडे के पीपर होंगे मनें एक सामानत जन एक में होगा माने यह आप को यू कह सकते हैं फर्स्ट कह ले और इसको हम कह लेते हैं शेकंड समझ में अरी मेरी बात ठीक इन दो तुकड़ों में तोड़ लिया यह प्रश्ण जो होंगे दो-दो-सों के सामानत देन होगा दो-सों की हिंदी और निवंद फिर से जीएस जो आपक कर ले जाएंगे और हिंदी थोड़ी सी मेनत कर लिया हिंदी भी कर पाएंगे आप तो अगर उबर्वल देखें तो मेहनत के जरूरत है आपको अब आगे इसके सेलवस की बात करें इस प्रकार परिच्छा में कुल चार सों मुखी परिच्छा जोगी इसकी इतने अंकी कि प्रश्ण पत्र की रचना है तू प्रश्ण पत्रों के श्वरूप उनकी अंकों का विभाजन निमने होता है आई उनकी प्रश्णों की विभाजन के हम लोग एक बार बात कर लेते हैं यहां पर कुल प्रश्णों की संख्या जोगी 40 मने कुल 40 सवाल आपसे पूछे जारे कित्य शवाल 40 सवाल आपसे पूछे जाएंगे इन 40 सवालों में सभी प्रश्ण निवार होंगे प्रश्णों की संख्या होगी 40 और सभी प्रश्ण आपर होंगे अनिवार सभी प्रश्ण कुंदों में विभाजींट होंगे सभी प्रस्न क्या है अलगलग खंडों में विभाजींट होंगे अंतर गट Sakanda मनें प्रहलाऑ और प्रस्ण पत्र में किम दस प्रस्ण जो दस प्रश्ण होंगे सामान उत्तर हिंक होलिक यह시 gallery प्रश्न के 10 अंग होंगे मतलब यहां पे धान दीजिएगा कि खंड आ में 10 प्रश्न होंगे और जिसकी सब्द सीमा होगी 125 कितनी होगी सब्द सीमा 125 की होगी माने यह पेपर होगे आपका 10 गुड़े 10 माने 100 नंबर पर यह कैसी हो गई यह शामान उत्तरी होगी मतलब इसे ह प्रश्न के जैसे एक चोड़ा सवाल देगा पूछा जा सकता है कि कोशी नेदी को बिहार का शोक क्यों कहा जाता है डैठा करी आप पूछा जा सकता है कि चंद्रयान तीन के शफल होने के कुछ प्रमुक बिंदों पर प्रकाश जा लिए तो इस तरह के सवाला के परिछा म में लिखना है खंडबय की तरह बढ़ते हैं इसके अंतरगत 10 प्रश्न होंगे लग उत्तरी के जिनके सब्सक्राइब कर दस प्रश्न होंगे माले होगए आपके साथ अब आपकी पेपर होगे एक सो साथ अग के शाल कित्ते होगे 1010 20 संक्ति होगे कितनी होगे सव और 60 360 होगे 200 का खंड करें आप आते हैं खंड साथ कितरू इसके अंतर के 20 फ्र्श्मां होता है जो एकदम अत्री मनलब यह 가 यह अति लगुत्री है लगुत्री यह दिर्गुत्री है तोड़ें हूं तोटेगा कौन कौन अतियलक ऊत्री लगुत्री दिरगुत्री के सब्द शीम एक्सोपचीस अंख है अतियलक ऊत्री के सब्द शीम है यह पचीश सब्द हैं कितनी हैं पचीश सब्द हैं इन में प्रतेश्ट प्रश्ण के दो अंकने रहे थे मालें यहां पर सबसे जादा जो निड़ायक है वह आपका द्रेख उत्त्री दस सवाल ददस नंबर के होंगे दस सवाल चाछा नंबर के होंगे फिर बीस सवाल दो-दो नंबर के होगे इस प्रकाद 200 प्रश्णों का शामानित होगा इसके लिए आप अच्छे से तयार करेंगे लेखन सहली आपको इतनी स्ट्रॉंग होगी उतना बहतार होगा उसके सासाथ में छोड़ा से चाहे तो आप इलनी बिद्रगेश को जुनूर्स है इलनी बिद्रग कम में काम करेंगी प्रश्ㄱ प्रत्मतें सिल्ख़ा और वह प्रतमदिष्टाज हो तो यहां तक आप लोगो मुझे समझ में आ गए होगी अब हम देरे खुत्तिरी एक सो पचेस सब्द कुछीमा है लगुत्तरी की .. 25 मतर्बा इतना मला प्रस्टन है उत्राई थे अब हम करते हैं… अब शामान हिंदी में या वह सामान हिंदी.. अभ रहां पर दिखें.. अब यहांपे दिखे जो हिंदी का रोल है आपका वह कितना आंख है हिंदी क्या है और जो घंड है हिंदी निबन सो नंबर का है इसमें खंड और वह हो जाएंगे ठिक अब सामानत दिन का जो सेशन इसको एक बार पूरा देख लेते हैं कि सामानत दिन जो मख्य परिच्छा क इसमें क्या-क्या चीजे पड़नी वह मोल रुप से आप देखना है इसमें समय सीमा तीन घंटें कि पोडांग क्या होगा 200 होगा समय कितना होगा 3 घंटे 3 घंटे में आपको पूरा लेखना है अगर सब्दों की बात की जाएं तो हमने देखा कि दिरघुत्री जो है वह ब प्रहक पर कार सब्द की सीमा जोगी वाइस सो पचास सब्द लिखना है आपको तीन घंटे में तो ये समझ लेजाएगा कि आपको इस तरह सही लिखना इसमें भारत के टिहास प्राचिनित चाह्स मदिकाले तालि भारत आतिराश्टी आनदोान भारतर निति बाद कर रहती रहती ठीई आनदोलन और भारती राश्टी यह आपको मिल याएग़ प्राचिनित चाहशस मिल धर्लावा वुगल अदिराश्टीicate को मिल जाएगा अंतर राष्टी मामले और भारत और विष्व तो यह भी आपके करेंट में आपको मिल जाएगे मों की परिछे में करेंड के रोल बढ़ जाएगा विज्ञान प्रदोकी मैंने उपर ही बता है साइंस्टेक्टलोजी होगी संचार होगा अंतर राष्टी छेत है तो यहाँ चिछा में क्या-क्या रिकास मतलब इसे नई सच्छे नीती पर्दनी है नमबर दिया गया इन नमबर पर काम आ सकती है आपकी मरजी आपकी मरजी आगे देखें अब सामान हिंदी की बात करते हैं नमबर इसको नहीं पढ़ना है इसमें क्या है अपठित गद्यांस का संचेपड में लिखना है फिर उससे समधित प्रशन होंगे रैखांकि अंसो की ब्याक्षा है उसका प्रिवेट से पेपर है उसका सारा ले सकते हैं घटना चक्र के यूथ की आती है दोनों आपके लिए क करेंगे उतना बहतर स्कोर होगा खतकर अगर लगातार पड़ रहा है तो इस पर कभी अच्छा स्कोर अपका होगा उसके बाद सास की पत्र है कार्याले आदेश ग्याव प्रिश्विध्यप्ति है अदिशूचना है और परिपत्र समंधि पत्रलेखन है और आलेखन ये भी ही आपको हर्दयों बहरे की किताब है और प्रिवेसर पेपर जो पीशेश के हो च्यके उस से भी आपको काफी मदध मोने वाली है अब और आगे चलते हैं पौइंड के तरफ चौता पॉंट जो है उसमें क्या क्या रहा है अनेकार्थी सब्द है इसमें अनेकार्थी सब्द है बिलोम सब्द है पर्यावाची सब्द है तत्सम्यों तत्भो सब्द है छेत्री भासा है देशज है बिदेशज सब्द बंडार है वर्तनी अर्थबोद है शब्द हिंदी भासा के प्रियोग होने वाली अशुद्यां तो यह हम देख रहे हैं हिंदी ब्याकरण हो गया अंग्रेजिस हिंदी अनुवाद हो गया पत्र लेकवन हो गया और अपठित गद्यास हो गया तो सौ नमबर यह चार घंडों में बटा है यह तो मुझे नहीं लगता का आप उसमें जादम मैनत करनी है इसे रिवीजन करना है इसे प्रिवेश पेपर पर ही फोकस करना है बस किवल प्रिवेश पेपर उसके साथ साथ इसकी मौडल पेपर लेने के बाद आप खुछ से लिखे बहुत अच्छा इस पोरा कर पाएंगे अगर हिंदी नीबन की बात अजिघ ऑ जफ में से एक नीबन लिखने हैं आपको दो नीबन इसमें देखिए इनका प्रते नीबन की जो भी सीमा होगी satso सब्दों कितने सब्दों का होगा 700 इसके लिए भी आर्टिकल्स यतना थिक पढ़ेंगे मतलब नीजपेपर की उतना बढ़िया इस पोर आप कर पाएंगे निबंद ही तू निम इच्छेत्र होंगे क्या-क्या होंगे आईए उन निबंदों के बारे में लोग लिख देते हैं अगर हम निबंद के अगर हम बात करें तो पहला खंड होगा यहां पर साहित्यों संस्किती राष्टी विकास योजना का क्रियानमन राष्टी अंतर्राष्टी सामाजिक्स समस्याय निदा तो यहां पर अगर आप NCIT अगर आपने पढ़ा है बहुत अच्छा लिख पाएंगे और अगर नूस से जुड़े हुए हैं डीडी नूस से भी जुड़े हैं आटिकल्स पढ़ते बहुत बढ़ी आप निमंद लिख जाएंगे और उसमें प्रिविए से पेपर का रोल बहुत ही आहम होने वाला यूपी पीशेस के भी पेपर का यूज करना आपको आरो यहां पर इतना अगर आपने त्यारी कर लिए इतना अगर आपने पढ़ लिया तो आपको खंड सक्षा दिखारी बनने से कोई रोक नहीं सकता इसके साथ साथ आप सभी लोग अगर आप चाहते हैं घर बैठे आपको नोट्स मिल जाएं इलनी भी दुर्गेश के इस नंबर पर कॉल जाल पात हैं तो आप यकीन मानी आप त्यारी को बहतर कर पाएंगे इसके लिए प्रिवेशर पेपर आपको पढ़ना है कि मुख्य परिच्छा की भी प्रिवेशर पेपर लिजिएगा यूपी पीश्य के पेपर हुए हैं और आरो आरो को हुए हैं और खंड सक्षा दिग पोष्ट कम आती है मेरा सिलेक्सिन ओगा नहीं होगा यह सचने वालों कि ज्यादा है लेकिन मेंदारी से मेहनत करने वालों की लोगों कि शंख्या बहुत कम है और आपने पुरी मेहनत किया तो आपको खंड सक्ष्य दिग्रेगारी बने से कोई भी रोक नहीं पाएगा बस पूरी नूर्स आपको आपर मिल लेगी जब को तेहरी कराने में कापी अहम युगदान देगी वह निबंद है थेहरी है और चीजों को कैसे बैक्त करना है इस पर भी आपके लिए इंसेयाटी आहम भूंका निवाएगी और अगर इतनी तेहरी की तो वीजों के साथ ता पीस इसका ही लेबल रहेगा और उसी लेबल के साथ सपनी तरिफार करेंगे टेली कराम पर आपको सब्सक्राइब करेंगे जैसे ही जोडएंगे वहां सभी क्लास की वीडियो नोट्स सब कुछ आपको मिलते रहेए तो टेलीगराम पर दूरगेश सर्च करेंगा सेज़बूग लगेश इस्टाग्राम पर लगेश ट्विटर पर लगेश अकर आपका कोई बत्तिकत सुझाओ या शला हो तो वीडियो में कॉमेंट कर सकते हैं वीडियो को जाजादर करिएगा लाइक करिएगा यूटूब पर देख रहे हैं चनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन दबा करिए ताकि अभी की बार एक सीठ हमार का शपना पोरा सके अब सभी का बहुत-बहुत आभार बहुत-बहुत धन्यवाद और वीडियो में कॉमेंट करिएगा हम आपके लिए जल्दी क्लास शुरू करें यूँकर है तो हम मंडे से इसकी सेशन सुरू कर रहे हैं और थेरी